हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी लोग? आज हम लोग टैक्स में सबसे पहला, सबसे बेसिक चैप्टर शुरू कर रहे हैं। नाम आपको दिख रहा है, क्या नाम दिख रहा है? Lesson number one, direct taxes at a glance. नाम में तो केवल डायरेक्ट टैक्स है चैप्टर में, लेकिन थोड़ा बहुत इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में भी बताया जाएगा। बिल्कुल बेसिक सा चैप्टर है, इसमें बहुत सारी चीजें आपको बताई जाएंगी कि जैसे टैक्स क्या होता है, टैक्स की करेक्टरिस्टिक्स क्या है, कैनन्स ऑफ टैक्सेशन क्या चीज होती है, क्या कहते हैं, कितनी तरीके के टैक्स होते हैं, इस तरीके की कुछ चीजें आपको बताई जाएंगी। देखिए, अब आप लोग टैक्स पढ़ रहे हैं, पढ़ भी लेंगे, पास भी हो जाएंगे, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए जब आप बहुत बड़े इंसान बन गए, सब कुछ हो गया, आप क्वालिफाइड हो गए, और केवल आपसे किसी ने एक क्वेश्चन पूछ लिया कि हमने देखा है कि भाई आप बहुत क्वालिफाइड हैं, आप डिग्री होल्डर हैं, आपसे कह रहे हैं सर या मैम हमको ये बता दीजिए कि what do you mean by tax. आपसे पूछ रहे हैं सर टैक्स का मतलब बता दीजिए। आप कहेंगे अच्छा टैक्स का मतलब, आप कहेंगे टैक्स दो तरीके के होते हैं, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स। वो कह रहा है अरे नहीं सर, काइंड्स ऑफ टैक्स नहीं, टैक्स का मीनिंग। कोई बच्चा बता सकता है टैक्स का मतलब? देखिए आमतौर पे टैक्स सभी ने सुन रखा है, सुना हुआ है कि नहीं सुना हुआ है? सुना है, ये वर्ड तो सभी ने सुना हुआ है, पहली बार नहीं सुन रहे, नया नहीं है। लेकिन टैक्स की मीनिंग अगर कोई पूछ बैठे, जाहिर सी बात है आधे से ज्यादा लोग कुछ और ही समझाएंगे। एग्जाम में नहीं आएगा टैक्स की मीनिंग, लेकिन पता तो होनी चाहिए अपने को कि टैक्स का क्या मतलब है। अगर मैं टैक्स की बात करता हूं, यहाँ पे जब हम लोग टैक्स की बात कर रहे हैं तो केवल डायरेक्ट टैक्स की बात नहीं कर रहे, इनडायरेक्ट टैक्स की भी बात कर रहे हैं। मीनिंग पे बाद में आऊंगा, उससे पहले आपको एक चीज समझाना चाहता हूं। ये जो टैक्स है ना, ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि जब देश आजाद हुआ उसके बाद ये आया, ऐसा कुछ नहीं है। पहले भी टैक्सेस लगा करते थे। मैं अगर पीछे जाऊं तो जहां पे राजा वगैरह का जमाना होता था वहां पे भी टैक्सेस लगते थे। अगर आपको उनकी जगह पे बिजनेस करना है तो कुछ ना कुछ आपको एज अ गुड्स और मे बी समथिंग एल्स आपको राजा को गिफ्ट करना होता था। जो किंग होता था ना, उसको कुछ गिफ्ट करना होता था, मे बी पैसा मॉनेटरी टर्म्स में या मे बी इन काइंड, तभी वो आपको वहां पे व्यापार करने देता था और तभी वो आपको बाकी लोगों से प्रोटेक्ट करता था। वो भी एक तरीके का टैक्स था, गवर्नमेंट नहीं ले रही थी। जब राजा लोगों का शासन था तो वो लेते थे। और पीछे जाएं, आप मूवीज देखते हैं, पिक्चर देखते हैं? अच्छा, एक तो आजकल वाली आती है ना, पुराने जमाने की पिक्चर देखी है? पुराने जमाने की पिक्चर में, चलो मैं कोई भी पिक्चर आप सोच लोगे, ये सीन किसी ना किसी मूवी में आपने देखा होगा। एक गाँव लगा हुआ है, गाँव है, वहाँ पे मार्केट है, अलग-अलग लोग अलग-अलग सामान बेच रहे हैं, बिल्कुल आराम से मार्केट चल रहा है, गाना बजाना भी हो सकता है चल रहा हो, और एकदम से अचानक से मूवी में दिखाते थे कि घोड़े में टिक टिक करके बैठ के कौन आ जाते हैं? कभी देखा है कौन आ जाते हैं घोड़े में बैठ के? पुराने जमाने में डाकू आ जाते हैं। कौन आ जाते हैं? डाकू, लुटेरे। कभी ऐसी कोई पिक्चर देखी है? फिर उसमें से एक डाकू जो है वो उतरता है और अपनी हैट, टोपी ऐसे निकाल के बीच बाजार में स्टूल पे रख देता उल्टा करके, और लोग धीमे धीमे आते हैं लाइन से और उसमें पैसे डालते जाते हैं। ऐसी कोई सीन आपको याद आ रहा है क्या? शोले मूवी देख लो, उसमें पैसे नहीं, उसमें वो अनाज ले रहा था, या कोई भी शोले हो गया, या कोई भी आप पिक्चर विजुलाइज कर लो, बहुत सारी। अच्छा, लेकिन उसमें कुछ ऐसे भी होते थे जो कहते थे हम नहीं देंगे, मेरी मेहनत की कमाई है। मान लो रामू काका, रामू काका कह रहे हैं ये मेरी मेहनत की कमाई मैं क्यों दूँ, वो नहीं दे रहे हैं। अब ऐसे में डाकू क्या करते थे? वो गोली निकालते थे और डिशकियों करके उसको उड़ा देते थे। और जैसे ही ऐसा होता था, जो नहीं भी दे रहा होता था भाग भाग करके आके देने लग जाते थे। तो डाकू कहते थे देख लो गाँव वालों, अगर नहीं दोगे तो तुम्हारे साथ भी ऐसा ही होगा, तुम्हारा भी यही हर्ष होगा। ये क्या है? क्या ये भी एक तरीके का टैक्स था? भले ही आप इसको गुंडा टैक्स बोल ले, इनकम टैक्स तो नहीं था, गुंडा टैक्स बोल ले। वो आपसे टैक्स ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं? अपने आप से प्रोटेक्ट करने के लिए, खुद से प्रोटेक्शन देने के लिए कि अगर आप हमको पैसा देंगे तो आप सही रहोगे, नहीं दोगे तो हमसे कौन बचाएगा तुमको। वो भी एक तरीके का टैक्स था, जीना है तो देना पड़ेगा। लेकिन वो लीगल था कि इलीगल था, क्या लगता है आपको? जाहिर सी बात है इलीगल है। अच्छा, ये जो अपन पढ़ने वाले हैं वो तो नहीं पढ़ने वाले गाँव वाला, ये जो अपने लोग पढ़ने वाले हैं मे बी इनकम टैक्स या मे बी जीएसटी का नाम आपने सुना है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स नाम तो सुना ही है। ये सब जो भी पढ़ने वाले हैं, ये क्या लगता है ये लीगल होगा कि इलीगल होगा? लीगल, भाई जाहिर सी बात है इतने टाइम से चला आ रहा है तो लीगल ही है। कौन लेता है? गवर्नमेंट लेती है। अच्छा, कंपलसरी होगा कि ऑप्शनल होता है? है कंपलसरी, ऑप्शनल नहीं। क्यों ऑप्शनल क्यों नहीं?
हाँ, कितनी सही बात है। ऑप्शनल होगा तो कोई पे ही नहीं करेगा, कंपलसरी होगा तो देना पड़ेगा। जबरदस्ती नहीं है, पैसा हम कमा रहे हैं, टैक्स सरकार को चाहिए। गलत बात नहीं है, है? गलत बात है कि नहीं है? देखिए जरा समझिए, अगर हम बात करते हैं तो बिल्कुल आपने सही कहा कि लीगल है, कंपलसरी भी है। सवाल आता है कि गवर्नमेंट क्यों ले रही है, क्या जरूरत है हमसे बिना टैक्सेस लिए काम चल जाए उनका? दुबई वगैरह में टैक्सेस नहीं लगते, गवर्नमेंट तो वहां की भी चल रही है, हमारी गवर्नमेंट हमसे क्यों ले रही है? इसलिए ले रही है क्योंकि हमारी गवर्नमेंट की और कोई अर्निंग नहीं है। गवर्नमेंट कोई फैक्ट्री लगा करके तो बैठी नहीं है कि जहां पे प्रोडक्शन कर रही हो और गवर्नमेंट खुद ही कमा रही हो। गवर्नमेंट की अर्निंग तो वही है जो आपसे हमसे टैक्सेस ले रहे हैं, टैक्सेस के नाम पे। और जब वो ले रहे हैं तभी सारी चीजें, जितनी फैसिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिल रहा है तभी मिल पा रहा है, मुमकिन है। आज हम और आप बैठ के पढ़ रहे हैं तो एक कहीं ना कहीं दिमाग में सुकून है कि ऐसा नहीं होगा कि एकदम से पाकिस्तान वाले हमला कर देंगे। पता है क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी आर्मी फोर्सेस लगी होंगी दिन रात हम लोग को प्रोटेक्ट करने के लिए। तब उनकी सैलरी है, उनका एक्सपेंडिचर है, कहाँ से आएगा? हम और आप जब कंट्रीब्यूट करेंगे, टैक्सेस देंगे, उसी से आएगा। आप मार्केट में जा रहे हैं, रोड रोड हैं, रोडों में गड्ढे हैं या गड्ढों में रोडेड रोड हैं, एनीथिंग। अब तो वैसे भी डेवलपमेंट हो रहा है, रोड्स हैं, मेट्रो है, ब्रिजेस हैं, कहाँ से आएगा? या इवन गवर्नमेंट स्कूल्स, हर कोई तो प्राइवेट स्कूल की फीस अफोर्ड नहीं कर सकता। गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट स्कूल्स का भी अगर हम देखें तो अब जो कह सकते हैं ना, जो स्तर है गवर्नमेंट स्कूल का, वो थोड़ा थोड़ा बेटर किया जा रहा है, बेटरमेंट की तरफ बढ़ रहा है। ये सारी चीजें चलाने के लिए पैसा चाहिए साहब, वो पैसा हम ही और आप दे पाएंगे, जो कमा रहा है वो ही दे पाएगा। अच्छा, आप लोग टैक्स देते हो क्या? कोई एनीवन? नहीं, कोई नहीं देता। देते हो बेटा, आप लोग भी टैक्स देते हो, आपको पता नहीं चलता। भले ही आप डायरेक्ट टैक्स नहीं दे रहे हो क्योंकि अभी कमा ही नहीं रहे हो भाई, अभी जब बड़े होगे, लाखों करोड़ों कमाओगे तब दे देंगे टैक्स, डायरेक्ट टैक्स। लेकिन अभी एक टैक्स आप देते हो, इनडायरेक्ट टैक्स, जीएसटी वगैरह। देखो, आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हो, आपने उसमें गौर किया होगा एमआरपी लिखी होती है, एमआरपी पे ब्रैकेट में लिखा होता है, मान लो 500 रुपीज एमआरपी है, उसमें ब्रैकेट में क्या लिखा होता है? Inclusive of all taxes. That means in this 500 rupees there is a tax, maybe GST, maybe another, हमें नहीं पता कौन सा होगा। आजकल तो जीएसटी आप सभी जानते हैं, पढ़ेंगे, लेकिन टैक्स है। Let's say कि उसमें 500 में 50 रुपीज का टैक्स है, तो वो टैक्स भी कौन दे रहा है? आप ही दे रहे हैं। आप कोई सर्विसेज लेते हैं, सिनेमा हॉल जाते हैं, मूवी टिकट खरीदते हैं, पार्लर चले जाते हैं, अपने का क्लासेस है, सज धज के आएंगे।
यहाँ पे क्या है, टैक्सेस तो आप भी दे ही रहे हैं ना, तो यानी इनडायरेक्ट टैक्सेस तो आप भी दे रहे हैं। हाँ, डायरेक्ट टैक्स अभी आप नहीं दे रहे हैं, वो जब आप एक इनकम कमाएँगे तब देंगे, राइट। तो चलिए सबसे पहले तो टैक्स वर्ड की बात करते हैं कि ये टैक्स वर्ड कहाँ से आया। देखिए अपने एमसीक्यू के लिए कुछ कुछ चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, कुछ कुछ चीजें हम लोग दिमाग में रख के चलने वाले हैं। सबसे पहली लाइन, द वर्ड टैक्स जो है इज बेस्ड कहाँ से आया? ऑन द लैटिन वर्ड कौन सा? टैक्सो। टैक्सो का मतलब होता है एस्टीमेट, वहाँ से ये वर्ड ड्राइव्ड हुआ टैक्स, राइट। टैक्स का मीनिंग क्या है, आइए देखें। A tax is a compulsory contribution, optional नहीं है, कंपल्सरी है। आप और, और हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, पैसा दे रहे हैं। कौन दे रहा है? फ्रॉम द पर्सन। कौन दे रहा है? फ्रॉम द पर्सन। किसको दे रहे हैं? To the government. कौन सी गवर्नमेंट को दे रहे हैं बेटा? सेंट्रल गवर्नमेंट को कि स्टेट गवर्नमेंट को? May be central, may be state. जैसे अभी इनकम टैक्स है तो इनकम टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट लेती है। जीएसटी पढ़ेंगे तो जीएसटी दोनों लोग लेते हैं, सेंट्रल भी लेती है, स्टेट भी लेती है, तो वो तो गवर्नमेंट लेती है, फिर अपने हिसाब से एलोकेट करती है। तो टैक्स कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन है from the person to the government without any proportionate return. इस लाइन को पूरे को एक बार जरा और समझते हैं। कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन तो समझ में आ रहा है, फ्रॉम द पर्सन, पर्सन मतलब, अरे सर कैसी बातें कर रहे हैं, बचपन से पर्सन का मतलब तो हम सबको पता ही है। पर्सन कौन होता है? जाहिर सी बात है, बच्चे कह रहे हैं हम लोग, आप लोग। देखिए हमारे इनकम टैक्स में पर्सन की भी इंक्लूसिव डेफिनेशन दी हुई है। पर्सन में आप और हम यानी इंडिविजुअल्स वो तो है ही है ही, उसके अलावा कंपनी हो गई, एचयूएफ हो गई, फर्म हो गई, लिखने की जरूरत नहीं है, आएगा आगे आएगा, पर्सन आएगा, मैं पढ़ाऊँगा आपको, आप टेंशन ना लें। तो यानी पर्सन एक ब्रॉडर वर्ड है, पर्सन दे रहा है गवर्नमेंट को, ये तो समझ में आया, बट ये आगे लाइन क्या लिखी है, विदाउट एनी प्रोपोर्शनेट रिटर्न, इसका क्या मतलब है? बच्चे कह रहे कुछ भी रिटर्न गवर्नमेंट हमको नहीं देती। देखो जरा समझे, विदाउट एनी प्रोपोर्शनेट रिटर्न का मतलब ये है कि सपोज करो, मान लो मैंने आ, मान लेते मैंने पूरे साल में टेन लाख रुपीस कमाए, लेट्स से एज्यूम करते हैं, उस पर मैंने टैक्स निकाला, मान लिया टू लाख का टैक्स आया, ऐसे ही मान लिया, इतना नहीं आएगा, मान लेते हैं दो लाख का टैक्स आया, मैंने दो लाख रुपए का टैक्स जमा कर दिया। अब मैंने दो लाख रुपए का टैक्स दिया, तो क्या गवर्नमेंट उस दो लाख रुपए को मेरे वेलफेयर के लिए खर्चा करेगी केवल? क्या गवर्नमेंट ये कहेगी कि साहब अग्रवाल साहब ने दिया है, अग्रवाल साहब के घर के बाहर की रोडें बन जानी चाहिए, उनके घर के बाहर मेट्रो चलवाओ जल्दी से, क्या केवल मेरे लिए खर्चा होएगा? नहीं, वो पब्लिक एट अ लार्ज सबके लिए खर्चा होगा जहां पे जितनी जरूरत होगी। यानी आप ये नहीं कह सकते कि हमने टैक्स इतना दिया तो इतना फायदा हमको दो केवल, फिर तो मतलब ही नहीं निकलेगा ना। नहीं तो अमीर टैक्स देगा और अमीर कहेगा हम ही को फायदा दो, तो गरीब तो ऐसे मर जाएगा। तो एक तरीके से टैक्स हम सब दे रहे हैं, किसके लिए? सभी के वेलफेयर के लिए, राइट। जो लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिनकी इनकम ज्यादा है, उनके ऊपर टैक्स का बर्डन डालती है गवर्नमेंट डायरेक्ट टैक्स का, और उनसे वो टैक्स लेती है। ठीक है, कोई डाउट? टैक्स का पर्पस क्या है? यानी जो गवर्नमेंट टैक्स का पैसा कलेक्ट करती है उसका एम क्या है, क्यों कलेक्ट कर रहे हैं? The amount of tax collected by the government can be used by various purposes. मैंने इसको ना दो पार्ट में बांटा हुआ है, एक पब्लिक वेलफेयर सर्विसेज के लिए और एक अदर सर्विसेज, इसको आप सोशल सर्विसेज भी बोल सकते हैं। तो पब्लिक वेलफेयर सर्विसेज में गवर्नमेंट किस में खर्चा करती है? जैसे कि उसने स्कूल्स बनवा दिए, एजुकेशन वगैरह में खर्चा करती है गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह। हेल्थ केयर सिस्टम, कोरोना में सबने देख ही लिया हेल्थ केयर सिस्टम कितना ज़रूरी है, हॉस्पिटल्स होने, सारी चीज़ें, ऑक्सीजन फैसिलिटी, जो भी रिक्वायरमेंट है कितनी ज़रूरी है। कोई ऐसा ना हो कि बिना इलाज के मर जाए। कोरोना ने बहुत कुछ सिखाया, गवर्नमेंट खर्चा करती है। जो बुजुर्ग लोग हैं, एल्डरली पीपल हैं, उनके लिए पेंशन हो गई। Public transportation, train, metro, buses वगैरह, उसके ऊपर खर्च। अदर सर्विसेज में आ जाए, एक्सपेंडिचर ऑन वॉर, भगवान ना करे अगर हमारा किसी कंट्री के साथ वॉर होना हुआ तो आपको पता है वॉर होगा तो जाहिर सी बात है बहुत सारे लोगों की जान जाएगी, उसके अलावा खर्चा भी तो बहुत होगा, होगा कि नहीं होगा? उन सबका पैसा कहां से आएगा? टैक्सेस से आएगा। Enforcement of law and order, आज आप मार्केट में जाते हैं तो आप बिल्कुल बेधड़क होके घूमते हैं, आपको पता है कि ऐसा नहीं कि कोई आपको पिस्टल दिखा करके आपकी चेन लूट लेगा, ऐसा तो नहीं करेगा, छीन के भाग जाए वो बात अलग है। यानी जो मार्केट में आप घूम रहे हैं तो आपको पता है कहीं ना कहीं कोई सिक्योरिटी है, लॉ एंड ऑर्डर है, पुलिस वाले हैं, उनकी सैलरी, उसके लिए पैसा चाहिए। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स वगैरह, ब्रिजेस वगैरह, and other operations of government. Operation of government मतलब गवर्नमेंट अपना जो ऑपरेशन कराती है, नहीं, ऑपरेशन ऑफ गवर्नमेंट मतलब बहुत सारी अलग चीजें। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमारी कंट्री ने किसी दूसरी कंट्री में कोई स्पाई एजेंट छोड़ रखा है जहां से हमें चीजें पता चलती रहे, और भी बहुत सारी एक्टिविटीज हो सकती है। जरूरी थोड़ा ना गवर्नमेंट सब कुछ हम लोग को बताती होगी, सारी चीजें बता भी तो नहीं सकती, ठीक है। अच्छा, केवल इतने ही पर्पस है ना, इसके अलावा तो कोई पर्पस नहीं है ना।
मैंने देखिए लिख रखा है दोनों में एसेट्रा, पर्पसेस तो बहुत सारे हैं। ठीक, तो हम लोगों ने टैक्स पढ़ा, उसका पर्पस पढ़ा, इस पूरे से क्या सीखा, क्या टेक अवेज हैं, क्या आप घर ले जा सकते हैं इस पूरे से। देखिए टैक्स समराइज कर रखा है एक तरीके से, टैक्स कंपलसरी है, कौन दे रहा है, पर्सन दे रहा है गवर्नमेंट को। प्रपोर्शनेट रिटर्न नहीं मिलेगा आपको कि जितना आप देंगे उतना ही आपको मिलेगा, और गवर्नमेंट उसको यूज करती है सोशल सिक्योरिटी के लिए और वेलफेयर पर्पसेस के लिए। ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं। एक बात जरा सुनिए, जब भी आप टैक्स पढ़ेंगे, पूरे अपना टैक्स के जितनी भी क्लासेस होंगी, जब या फिर घर में भी पढ़ने, जब भी टैक्स पढ़ेंगे तो टैक्स को पढ़ने के पीछे एक मूल मंत्र ध्यान रखिएगा, अपने दिमाग में एक चीज रखिएगा तो आपको टैक्स समझ में आएगी। आपको केवल एक चीज को दिमाग में रखना है, वो ये कि हर इंसान ऑनेस्ट, ईमानदार, जो टैक्स पेयर है, जो टैक्स दे रहा है वो भी ईमानदार है, गवर्नमेंट भी ईमानदार है, सभी लोग ईमानदार है, बेईमान कोई भी नहीं है। ये बेसिक दिमाग में बैठा लो, क्योंकि अगर ये आपने दिमाग में नहीं बैठा ला तो आपके दिमाग में ना ऊल जलूल सवाल आएंगे। मालूम कैसे कैसे सवाल आएंगे? सर हमने कमाया, हम बताए नहीं गवर्नमेंट को, तो कैसे पता चलेगा उनको? सर हम दे ही नहीं तो। ऐसे सवाल अगर दिमाग में होंगे तो टैक्स नहीं जाएगी। तो टैक्स को पढ़ते समय, पढ़ते समय पहला नियम है टैक्स को पढ़ने का कि आपका दिमाग ये सोच के बैठे कि दुनिया का हर व्यक्ति पूरा ऑनेस्ट है, अपनी ईमानदारी से खुद ही बता देगा कितनी इतनी इनकम है। जब आप ये दिमाग में रखेंगे तो इस तरीके के डाउट्स नहीं आएंगे, राइट। चलिए देखते हैं जरा करेक्टरिस्टिक्स क्या है टैक्सेस की। टैक्स कंपलसरी है, हाँ जी, ऑप्शनल तो नहीं रख सकते थे। कंट्रीब्यूशन है, हम सब कंट्रीब्यूट ही कर पा रहे हैं। टैक्स किसके लिए है? पब्लिक के बेनिफिट के लिए है और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए है। क्या आपको कोई डायरेक्ट बेनिफिट मिलने वाला है टैक्स पेयर को? नहीं, सभी को बेनिफिट मिलेगा। हाँ आपको भी मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि जितना आप दे रहे हैं उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा। Tax is paid out of income of the tax payer, जो आप कमाते हैं उसमें से आप टैक्स देते हैं। गवर्नमेंट के पास पावर है, पावर है टैक्स को लगाने की, लेवी करने की, तभी लगा रही इतने सालों से, पावर ही ना होती तो कैसे लगाती। अच्छा, पावर कहां से आती है? कोई भी एक्ट बनाने की, जैसे इनकम टैक्स एक्ट है, कंपनीज एक्ट है, कोई भी एक्ट बनाने की पावर कहां से आती है?
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से। कहां से आती है? कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का जो संविधान है वो पावर देता है। तो गवर्नमेंट के पास पावर है, इसके हिसाब से उसने एक्ट बना रखा है, तभी तो लीगल बनता है। इनकम टैक्स मैंने आपसे कहा या आपने भी बोला जीएसटी हो गया, इनकम टैक्स हो गया, सब लीगल है। लीगल कैसे है? गवर्नमेंट ने एक्ट बनाया हुआ है ना, अपनी पावर को यूज करते हुए, तभी लीगल है। ठीक है, कोई डाउट नहीं, बिल्कुल बेसिक सा है। ठीक है जी, अब मैं जरा आ जाता हूं, एक टॉपिक है कैनन्स ऑफ टैक्सेशन। सवाल आता है ये कैनन्स क्या वर्ड है? आई थिंक पहली बार ही आप सुन रहे होंगे कैनन्स ऑफ टैक्सेशन। देखिए, कैनन्स का मतलब होता है प्रिंसिपल, क्राइटेरिया, रूल। जब भी गवर्नमेंट कोई भी टैक्स लॉ बनाती है, एक बार मेरे को देख लीजिए, सब लिखा हुआ है। जब भी गवर्नमेंट कोई भी टैक्स लॉ बनाती है तो टैक्स लॉ बनाते समय वो कुछ बातों को दिमाग में रखती है तब बनाती है, कुछ कैनन्स को, कुछ क्राइटेरिया को दिमाग में रख के बनाती है। क्योंकि अगर इन कैनन्स को बिना दिमाग में रखे टैक्स लॉ बना दिया तो हो सकता है पब्लिक अपोज करने लगे, हो सकता है पब्लिक उस लॉ को माने ही ना, मे बी वो टैक्स लॉ हो, किसी किसान से रिलेटेड लॉ हो या कुछ हो, पब्लिक अपोज करने लगे। तो सही टैक्सेशन सिस्टम वही है जहां पे गवर्नमेंट जब बनाए तो कुछ basic criteria, canons means criteria, criteria को दिमाग में रखे। चार तरीके के कैनन्स होते हैं, याद करने के लिए मैं आपके दिमाग में डाल देता हूं E square C square. Maths नहीं है, परेशान ना, कोई फॉर्मूला नहीं है, मैंने अपने आप बनाया। ई स्क्वायर सी स्क्वायर यानी दो ई से हैं और दो सी से हैं। क्या है, मतलब क्या है, आइए जरा देखते हैं। Canons of taxation, canon means the criteria by which something is judged. किस क्राइटेरिया से आप उसको जज कर रहे हैं, या इसको आप इन अदर वर्ड्स क्या कह सकते हैं, कैनन का मतलब जनरल रूल भी कह सकते हैं, प्रिंसिपल भी कह सकते हैं, क्राइटेरिया एटसेट्रा। टैक्सेशन में चार कैनन है, एग्जाम में आपसे एमसीक्यू में पूछ सकता है how many canons are there, कितने हैं? फोर। सर कौन कौन से? बेटा ई स्क्वायर सी स्क्वायर। कौन कौन से sir? Canon of equity, canon of economy, ये दो ई से हो गए, जरूरी नहीं कि सीक्वेंस में ही आपको याद करना। दो सी से canon of certainty, canon of convenience. Sir मतलब क्या है इन सबका, एक एक करके समझा दीजिए। ओके, सबसे पहले कैनन ऑफ इक्विटी, इसको समझते हैं। मान लो गवर्नमेंट ने ऐसा लॉ बनाया कि गवर्नमेंट ने कहा जो भी इनकम टैक्स एक्ट वगैरह है बड़ा टफ है, बच्चे भी परेशान होते हैं पढ़ते समय, याद रहता नहीं है, है ना, एग्जाम में नंबर जल्दी मिलते नहीं हैं, तो गवर्नमेंट ने कहा ये सब लॉ हटा के केवल एक लाइन लिख दी गवर्नमेंट ने कि हर व्यक्ति को हर साल एक लाख रुपए का टैक्स देना है।
बताओ सही है कि नहीं? सही है। गवर्नमेंट ने एक लॉ बना दिया कि छोड़ो भाई, छोड़ो ना, कितना कमाते हो कितना नहीं कमाते हो हम नहीं पूछेंगे, बस चुपचाप आके हर साल हर इंसान, चाहे आप हो चाहे हम हो, वन लाख रुपीस का टैक्स दे दे, चाहे मुकेश अंबानी हो एक लाख रुपए का टैक्स दे दे, चाहे रिक्शे वाला हो एक लाख रुपए का टैक्स दे दे। सही है? नहीं सही है साहब। क्यों नहीं सही है? जिसकी जैसी क्षमता है उसके हिसाब से आपको रखना पड़ेगा। यानी जो गरीब है या जो नहीं कमाता उससे जाहिर सी बात है आप इनकम टैक्स नहीं ले सकते, या जो गरीब है एक स्लैब के ऊपर आता है उससे लेंगे तो कम लेंगे, और जो अमीर है उससे थोड़ा सा ज्यादा लेंगे, और अमीर से और लेंगे। सपोज करो मान लो मैं दस लाख कमाता हूं फॉर एग्जाम्पल, मेरा एक फ्रेंड है राम, वो भी दस लाख कमाता है, और गवर्नमेंट ने कह रखा है, गवर्नमेंट ने कह रखा है विक्की जी आपसे हम लेंगे दो लाख रुपए का टैक्स, और राम से कह रखा है कि आपसे लेंगे एक लाख रुपए का टैक्स। हमने कहा ये क्या बदतमीजी है भाई, हम भी दस लाख कमा रहे हैं, वो भी दस लाख कमा रहा है, तो there should be equity. Equality बोल लीजिए, इक्विटी बोल लीजिए, बराबरी तो होनी चाहिए। हमसे भी या तो दो लाख लो, उससे भी दो लाख लो, या हमसे भी एक लाख लो, उससे भी एक लाख लो, सेम अमाउंट पे होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? पहला वही है कैनन ऑफ इक्विटी। पढ़ते हैं जरा। It means that tax should be levied, किसको देखते हुए? On the basis of equality. अच्छा, इक्वालिटी का मतलब क्या इक्वल होता है? एग्जैक्टली इक्वल नहीं होता बेटा। जरा मैं आपको इसको एग्जाम्पल से समझाता हूं, समझना। इक्विटी एंड इक्वालिटी मींस, uh, क्या मतलब है इसका, जरा समझिए। सपोज करिए मान लीजिए आप हैं घर पे और मान लेते हैं आपका एक छोटा भाई बहन है, बहुत छोटा है आपसे, दस साल छोटा है आपसे, ठीक है ना, आप दो लोग हैं केवल, और घर पे, अ, मम्मी या पापा शाम को आते समय चॉकलेट लेके आए, तीन चॉकलेट लेके आए, वो तीन का बंटवारा करना है, आप करिए जरा, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? बड़े बदतमीज से कह रहे हैं आधी आधी डेढ़ डेढ़ कर लेंगे। नहीं, मम्मी पापा क्या करेंगे, एक आपको दे देंगे और मान लो दो उसको दे देंगे। आप कहेंगे ये क्या भेदभाव भाई, कैसा डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं मम्मी पापा। डिस्क्रिमिनेशन नहीं, वो छोटा है ना, वो छोटा है, आप बड़े हैं, तो आपका एक में काम हो जाएगा, उसको दो मिल जाएंगे। गलत है कि सही है? गलत है। अच्छा, अच्छा ये गलत है तो चलो दूसरा एग्जाम्पल लेना, फिर ये भी गलत होगा। जब घर में खाना बना तो छोटे को वाले को मिली एक रोटी, उसका पेट भर गया, मम्मी ने आपको भी एक रोटी दी, आपने कहा नहीं और भूख लग रही, मम्मी ने कहा नहीं बराबर तो है, चॉकलेट बराबर। That means ऐसे केस में आपको हो सकता है दो तीन रोटी, दस बीस रोटी जो भी आप खाते हो, और उसका एक रोटी में पेट भर जाए, आधी रोटी में पेट भर जाए। दिस इज इक्वालिटी, राइट? जिसकी जैसी क्षमता उससे वैसा टैक्स, राइट? मुकेश अंबानी साहब से ज्यादा टैक्स। हमारे इंडिया में भी जो इनकम टैक्स मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो इनकम टैक्स के रेट है ना, जो स्लैब है, वो प्रोग्रेसिव स्लैब। प्रोग्रेसिव मतलब है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ती है ना, तो इनकम टैक्स का रेट भी बढ़ता है। जो जो ज्यादा कमाता है उसको ज्यादा रेट पे टैक्स देना होता है, जो कम कमा रहा है मान लीजिए उसको पांच परसेंट टैक्स देना है, ज्यादा वाले को बीस, तीस परसेंट, सब आपको पढ़ाऊंगा। तो प्रोग्रेसिव रेट है। लेकिन जो बराबर कमा रहे हैं, मैं भी दस लाख कमा रहा हूं, राम भी दस लाख कमा रहा है, तो हमसे तो बराबर का टैक्स लो ना, अगर सेम सोर्स से कमा रहे हैं तो। पढ़ के देखते हैं। It means that tax should be levied on the basis of equality. Example, taxpayer with equal abilities should pay same amount of tax and taxpayers with greater ability, जिनकी ज्यादा एबिलिटी मुकेश अंबानी साहब, वो क्या करें, ज्यादा टैक्स दें, शुड पे मोर टैक्स। तो गवर्नमेंट जब भी टैक्स लॉज बनाए तो इस कैनन को दिमाग में रखे। दूसरा, कैनन ऑफ सर्टेनिटी। सर्टेनिटी, आपने सुना होगा कि हर साल बजट आता है। सुना है कभी कि इंस्टा वगैरह से कभी बाहर ही नहीं आ पाए? सुना है हर साल बजट आता है, पक्का? अच्छा, बजट बोल लीजिए या estimation, budget means estimation, finance bill बोल लीजिए। जो बजट आता होगा वो आने वाले साल के लिए आता होगा, जो साल शुरू होने वाला है उसके लिए आता होगा, कि जो साल खत्म हो चुका होता होगा उसके लिए आता होगा? जाहिर सी बात है आने वाले साल के लिए, क्योंकि बजट का मतलब ही एस्टिमेशन तो आने वाले के लिए होगा ना, प्रिडिक्शन तो, फोरकास्टिंग तो आने वाले के लिए होगी ना, भूतकाल के लिए जो पास्ट में बीत गया उसके लिए बजट थोड़ी ना होगा, वो तो एक्चुअल फिगर्स होंगी ना। जब बजट आता है हर साल, तब गवर्नमेंट हर साल टैक्स रेट्स बताती है कि इस साल अब जो आप इनकम कमाएंगे उस पर कितना टैक्स आपको पे करना है। यानी इन एडवांस में बता देती है, पहले ही बता देती है टैक्स रेट्स कि बाद में बताती है। जो साल शुरू होने वाला होता है उसका पहले ही बता देती है कि जब साल खत्म हो जाता है बाद में बताती है, पहले बता देती है। सपोज करो अगर ऐसा ना होता तो कैसा होता सर? मान लो ऐसा होता, मान लो मैंने पूरे साल मेहनत करी, पूरे साल मेहनत करी और पैसा कमाया, खूब पैसा कमाया। मान लो मैंने पूरे साल में फिफ्टी लाख रुपीस, पचास लाख रुपए कमाया। गवर्नमेंट मेरे से कह रही है कि अभी हम आपको टैक्स रेट बताएंगे, पहले कमा लीजिए, अभी हम कुछ नहीं बता पाएंगे, बाद में ही बताएंगे। हमने ठीक है, हमने पूरे साल मेहनत करी, फिफ्टी लाख कमाया। जब पचास लाख कमा लिया तो गवर्नमेंट ने कहा अब हम आपको बताते हैं कि आपके ऊपर टैक्स कितना लगेगा। हमने कहा बताइए। कह रहे नाइन्टी परसेंट। हमने कहा हम पागल हैं क्या, फिफ्टी लाख का नाइन्टी परसेंट फोर्टी फाइव लाख आपको दे देंगे, हमारे लिए फाइव लाख बचेगा, इससे बढ़िया पूरे साल मेहनत ही क्यों करी थी, चादर तान के सोते रहते, है कि नहीं? यानी आप लोगों को अनसर्टेन पोजीशन पे नहीं रख सकते, डाउटफुल नहीं छोड़ सकते। आपको पहले क्लियर करना पड़ेगा कि भाई इतनी इनकम पे इतना टैक्स होता है, तभी सामने वाला भी प्रिपेयर्ड रहेगा, उसका माइंड भी एक सेट रहेगा कि हम भाई सैलरी मिलती है तो इतना टैक्स कट के मिलना है, हमें पता है पूरे साल का इतना टैक्स जाना है, प्रिपेयर्ड रहेंगे। तो दूसरा कैनन है सर्टेनिटी का, पढ़ के देखिए। This means that the rules जो हैं टैक्स के, जो लॉज हैं टैक्स के, वो अनसर्टेन नहीं होने चाहिए, should not be uncertain. The rules should clearly state कि when tax is to be paid, कब पे करना है, what rate is to be paid, कितना पे करना है, and how is to be paid, कैसे पे करना है, सब कुछ पहले से क्लियर होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? जैसे आपके एग्जाम दे रहे हैं तो इंस्टीट्यूट पहले ही बता देता है ना कि इतने एग्जाम लेंगे, ये ये सब्जेक्ट होगा, पहले बताता है कि नहीं बताता है? पहले बताता है। और मान लो आप पहले नहीं बताता हो, कहते जब एग्जाम देने आना तब हम बताएंगे हम किस चीज का एग्जाम लेंगे। वैसे ही बच्चे कह रहे पास नहीं हो पाते, ऐसे में तो भाग जाते। तीसरा है canon of convenience. Canon of convenience मतलब सपोज करो अपने टैक्स लॉज ऐसे होते, मान लो आज मैंने पूरे दिन में कमाया लेट्स से फाइव थाउजेंड, है ना, पांच हजार रुपए, और उस पर मान लेते हैं टैक्स बना पांच सौ रुपए, और मान लो हमारे टैक्स लॉ ऐसे होते, गवर्नमेंट कहती जैसे पांच हजार मैंने कमाया, गवर्नमेंट कहती अग्रवाल जी आपने पांच हजार कमा लिया, इस पे पांच सौ का टैक्स बनता है, जल्दी से जमा करा दीजिए आके। मैं कह रहा हूँ ठीक है सर, पांच सौ रुपए का टैक्स आपके जमा करा दिया। फिर मैंने दो हजार कमाया, गवर्नमेंट कह रही जल्दी आओ दो सौ जमा करा दो। हम कह रहे मतलब यही कर ले रहे हैं हम, काम छोड़ करके जैसे ही कमाए आपको देते जाएं। क्या कन्वीनियंट है मेरे लिए? नहीं, एक सुटेबल ऐसा होना चाहिए ना कि प्रॉब्लम भी ना हो। वैसे ही इंसान को टैक्स देते समय प्रॉब्लम होती है, होती कि नहीं होती है ना, लेकिन कम से कम इतना तो रख दो कि कन्वीनियंट हो, है ना। एक साल के आखिरी में ले लिया या जो भी लेना, आप डेट्स बता दीजिए, जो भी तरीका है। तो canon of convenience, according to this canon every tax should be levied in such a manner and at such a time that it affords to the maximum convenience to the taxpayer. Government मान लो ऐसा लिख दिया कि हर एक इंसान जो कमाएगा इनकम वो गवर्नमेंट के पास आके मान लो दिल्ली में आके टैक्स देगा, पूरे देश में जहां जहां से भी कमा रहे हैं दिल्ली में आइए टैक्स दीजिए, क्या ये मुमकिन है? नहीं भाई। चौथा canon, canon of economy. Tax law बनते हैं, कब देना है, कैसे देना है, कलेक्शन कैसे होना है, गवर्नमेंट कैसे लेगी। जब भी ये बने तो ये देख के बने कि कहीं ऐसा ना हो कि टैक्स लगाने की और टैक्स कलेक्ट करने की खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ जाए। जैसे इसको ऐसे समझते हैं, देखिए आज का जमाना तो है ऑनलाइन वाला, आप सारे बच्चे आज के जमाने में ऑनलाइन वाले हैं। आप लोगों ने कभी लाइनें नहीं लगाई कहीं पे, ना फ्यूचर में लगानी पड़ेंगी, चाहे वो बिजली का बिल जमा करना हो, चाहे वो टेलीफोन का बिल जमा करना हो, चाहे वो टैक्स जमा करना हो।
लेकिन ऐसा नहीं, हम लोगों ने लाइनें लगाई हैं। बिजली का बिल जमा कर रहा हूं तो लाइनें लगानी पड़ती थी। टेलीफोन पहले लैंडलाइन वाला होता था तो बीएसएनएल में साहब लाइनें लगती नहीं। टैक्स जमा ऐसे ऑनलाइन नहीं होता था, बैंक में जाना पड़ता था, आरबीआई में जमा होता था, उसके बाद एसबीआई वगैरह में जमा होता था, लाइनें लगती थी। एक दिन तो लग जाता था इंसान का, आधा दिन तो टैक्स जमा करते करते। आज का क्या तरीका है? आज तो ऑनलाइन है सब कुछ, आपको टैक्स जमा करना है, लैपटॉप, मोबाइल, कहीं से भी बैठ करके तुरंत जमा हो जाएगा, उसमें कौन सी बहुत बड़ी बात है। आईटीआर फाइल करना, इनकम टैक्स रिटर्न भरना है, ऑनलाइन हो जाएगा। एक समय था पहले मैनुअल फॉर्म्स होते थे, है ना, उस फॉर्म को हम लोग भरते थे, फिर उस पर जा करके स्टैंप लगवा के जमा करवाते थे। अब टाइम टेकिंग प्रोसेस था। अब एडवांस्ड हो गए, भर भर के इतना ज्ञान आ गया है, पांच मिनट के अंदर सैलरी का रिटर्न भर जाएगा। पांच मिनट भी ज्यादा बोल दिया, ये भारी किसी से ना बोलना, नहीं तो लोग पैसे नहीं देंगे। <laughs> मतलब अब जमाना जो है बहुत ज्यादा आप देखें तो कहीं ना कहीं कन्वीनियंस भी हो रहा है और उसके साथ इकोनॉमिकल अपने आप हो रहा है। जब ऑनलाइन है सब कुछ है तो इकोनॉमिकल अपने आप हो रहा है। ये लिखा है canon of economy. This canon implies that cost of tax collection should be minimum. कितने हो गए कैनन बताओ? चार। कौन कौन से? ई स्क्वायर, सी स्क्वायर, दो ई वाले पहले बताओ, इक्विटी, इकोनॉमी, दो सी वाले सर्टेनिटी, कन्वीनियंस। राइट रहे, याद रहेगा। अच्छा, एक अच्छे टैक्सेशन सिस्टम पे एक अच्छा टैक्स लॉ किसको कहेंगे जिसमें कौन कौन से कैनन हो? चारों। तो एक नोट लिखा है, a good taxation system should follow all these canon. तो एग्जाम में पूछेगा तो आप बता लोगे। मान लो इस पे एमसीक्यू ऐसे बन गया कि इनमें से कौन सा कैनन ऑफ टैक्सेशन नहीं है। एक ऑप्शन दिया है सर्टेनिटी, एक दिया इक्वलिटी, एक दिया इवेजन, एक दिया इकोनॉमिकल। इवेजन सर ये क्या होता है इवेजन? इवेजन मतलब होता है टैक्स की चोरी करना, ठीक है ना, मतलब आप पहचान लोगे ना ये चार हैं, बाकी कोई ऑप्शन होगा तो नहीं, ठीक है जी। अगली बहुत बेसिक सी चीज ये बताना, आपने कभी अपने जीवन में इनकम टैक्स का नाम सुना है? नाम मैं कहनी नहीं कह रहा हूं आपको आता है, इनकम टैक्स का नाम सबने सुना है। अच्छा, कस्टम ड्यूटी का नाम सुना है क्या? सुना है। Custom duty, import duty, export duty सुना है। सेस सुना है? सेस, सेस शायद पहली बार सुन रहे होंगे, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। मैं आपको यह समझाने जा रहा हूं कि टैक्स, ड्यूटी, सेस।
ये तीन होते क्या है, क्या डिफरेंस होता है तीनों में? जैसे इनकम टैक्स बोलते हैं हम लोग, इनकम ड्यूटी तो बोलते नहीं है कि इनकम ड्यूटी बोलते नहीं, कस्टम ड्यूटी बोलते हैं, कस्टम टैक्स तो बोलते नहीं है, या जीएसटी या गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं, गुड्स एंड सर्विस ड्यूटी तो बोलते नहीं है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस बोलते हैं। तो तीनों में डिफरेंस क्या है? मोटा मोटा तो अगर हम बात करें तो तीनों टैक्स लेने के तरीके हैं, यानी मेजरली बहुत भयानक कोई डिफरेंस नहीं है, तब भी नॉमिनल सा इन तीनों में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो भी आपको पता होना चाहिए, दिमाग में होना चाहिए। जरा देखते हैं टैक्स ड्यूटी सेस, सबसे पहला डिफरेंस टैक्स में पढ़ो क्या लिखा है, कंपलसरी पेमेंट। टैक्स लग रहा है तो फिर देना पड़ेगा, अगर आपके ऊपर लगा है तो ऑप्शनल नहीं है। ड्यूटी में क्या लिखा है, कंपलसरी पेमेंट। सेस में क्या लिखा है, कंपलसरी पेमेंट। तो जरूरी थोड़ी ना सब जगह डिफरेंस ही लिखे, पहले तो कॉमन ही है, तीनों चीजें कंपलसरी। तो अंतर क्या है, सेकंड पढ़ना। टैक्स जो होता है ना बेटा, वो जनरली रेवेन्यू पे बेस्ड होता है। सर रेवेन्यू मतलब, रेवेन्यू मींस एक तरीके से इनकम, आप कितना कमा रहे हैं, जितना ज्यादा कमा रहे हैं उस हिसाब से आपको इनकम टैक्स देना है, इनकम पे बेस्ड होता है आमतौर पे जनरली। सेस की अगर हम बात करें तो सेस भी रेवेन्यू पे ही बेस्ड होता है। सेस मतलब वैसे cess means tax only, right? There is a little bit difference, cess और टैक्स में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो समझते हैं, बाकी सेस का मतलब ही टैक्स है, दोनों इनकम पे बेस्ड है। लेकिन ड्यूटी जो होती है ये रेवेन्यू पे बेस्ड नहीं होती है। सर मतलब, मतलब हम लोग मान लीजिए कोई गुड्स इंपोर्ट करते हैं बाहर से, इंपोर्ट तो सब लोग समझते हैं ना, दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करना या एक्सपोर्ट अपनी कंट्री से बाहर भेजना। गुड्स जब इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्ट ड्यूटी लगती है, इंपोर्ट ड्यूटी बोल लीजिए या कस्टम ड्यूटी बोल लीजिए। एक कस्टम लॉ होता है, कस्टम एक्ट 1962 एक बना हुआ है, उसके हिसाब से इंपोर्ट ड्यूटी देनी होती है। वो गुड्स भले ही आप बिजनेस के लिए इंपोर्ट कर रहे हो, फर्दर बेचने के लिए इंपोर्ट कर रहे हो तो भी देनी पड़ती है, पर्सनल यूज के लिए कर रहे हो तो भी देनी पड़ती है। यानी वो आपके रेवेन्यू पे, आपकी इनकम पे बेस्ड नहीं होती। बाकी कस्टम ड्यूटी क्या होती है वो हम लोग फर्दर समझेंगे, ठीक है ना, वो आएगा वो भी समझेंगे। इसके अलावा बात करते हैं ये तीनों ही पैसे किसको मिलते हैं सर, गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट इन पैसे को कैसे यूज करती है, पढ़ के देखो। टैक्स में लिखा है government is free to utilise this amount as per its choice. मतलब इनकम टैक्स के नाम का हमने जो पैसा दिया और गवर्नमेंट अपने हिसाब से उसको एलोकेट करती है कि उसमें से कितना किस चीज में लगाना है। अभी आपको ऊपर पर्पसेस पढ़ाए गए थे ना, कितना डिफेंस में देना है, कितना हेल्थ सिस्टम में देना है, कितना कहां देना है, फ्री है, अपने हिसाब से एलोकेशन करती है जहां नीड देखती है।
सेस में पहले पढ़ो, अच्छा चलो पहले ड्यूटी पढ़ते हैं। ड्यूटी में पहले पढ़ो, ड्यूटी में भी सेम चीज लिखी है, ड्यूटी में भी गवर्नमेंट फ्री है अपने हिसाब से उस पैसे को यूज करने के लिए। लेकिन सेस, जब भी गवर्नमेंट सेस के नाम से पैसा लेती है तो एक पर्टिकुलर उसको नाम दे देती है, केवल सेस नहीं होगा, वो एक पर्टिकुलर एक सेस होगा। For example health and education cess के नाम से कुछ टैक्स लगता है। जब आपको टैक्स निकालना सिखाऊंगा तो बताऊंगा कितना लगता है, कैसे निकालते हैं, वो बात की बात है। अब अगर नाम दे दिया किसी को तो वो सेस बन गया, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। इससे जो पैसा मिलेगा गवर्नमेंट को, उसको पता है केवल किस चीज के लिए यूज करेगी। अगर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है, क्या लगता है काहे के लिए यूज करेगी? हेल्थ के लिए और एजुकेशन के लिए। जिस नाम से वसूला जा रहा है वो सेस, उस पर्टिकुलर पर्पस के लिए ही उसको यूज किया जाता है। लगाने का मुद्दा ही यही होता है, लगाने के पीछे गवर्नमेंट का लॉजिक यही होता है कि हमें इस चीज को और डेवलप करना है, इसलिए हम थोड़ा सा पैसा आपसे और लेंगे, थोड़ा सा टैक्स और लेंगे, उस पर सेस लगा। यानी सेस एंड टैक्स, ड्यूटी को थोड़ी देर भूलें, सेस और टैक्स में बेसिक डिफरेंस ये है कि टैक्स का पैसा गवर्नमेंट फ्री अपने हिसाब से एलोकेट करती है, कहां पे कितना देना है, कितना यूज होना है, किस चीज में लगना है। बट सेस जिस पर्पस से बोल के आपने लोगों से पैसा लिया उसी के लिए ही यूज होता है। जैसे एक होता है स्वच्छ भारत सेस। स्वच्छ भारत सेस से क्या समझ में आ रहा है? साफ सफाई के लिए, ठीक है, लिखने की जरूरत नहीं, अब हट गया। दैट मीन्स सेस क्या है? सेस में लिखा है any amount collected by way of cess can be utilized by government only for the purpose जिसके लिए उसको कलेक्ट किया। एग्जाम्पल में सर क्या है? Income tax, goods and service tax, ये टैक्स के एग्जाम्पल हो गए। ड्यूटी में मैं बराबर बोल रहा हूं, custom duty, cess, health and education cess, ये आपका इसका एग्जाम्पल हो गया। ठीक है जी, कोई डाउट नहीं? पक्का? अभी तक क्या क्या पढ़ डाला आपने? सबसे पहले क्या पढ़ा था? चलो एक बार समराइज कर देता हूं जल्दी से, पांच मिनट के अंदर एक बार रिकैप ले लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने टैक्स पढ़ा कि टैक्स, टैक्सो वर्ड जो एक लैटिन वर्ड है उससे डिराइव्ड हुआ है, जिसका मतलब है एस्टीमेट। फिर पढ़ा टैक्स कंपलसरी कंट्रीब्यूशन है जो पर्सन गवर्नमेंट को दे रहा है विदाउट किसी प्रोपोर्शनेट रिटर्न। पर्पसेज में पढ़ लिए पब्लिक वेलफेयर के लिए और अदर सर्विसेज के लिए। टेक अवे में अपने ने देखा कंपलसरी कंट्रीब्यूशन है, पर्सन गवर्नमेंट को दे रहा है, कोई प्रोपोर्शनेट रिटर्न नहीं। कैरेक्टरिस्टिक्स कंपलसरी है, कंट्रीब्यूशन है पब्लिक बेनिफिट के लिए, कोई डायरेक्ट बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, इनकम से देना है, गवर्नमेंट के पास पावर है। चार कैनन है, कैनन मतलब criteria, E square, C square, E square में अपने देखा इकोनॉमी इक्वलिटी, सी स्क्वायर में देखा सर्टेनिटी कन्वीनियंस, ठीक है। उसके बाद आप लोग आ गए टैक्स ड्यूटी सेस का डिफरेंस के बीच में, तीनों ही कंपलसरी हैं। टैक्स और सेस, टैक्स और सेस रेवेन्यू पे बेस्ड है, ड्यूटी रेवेन्यू पे बेस्ड नहीं होती। कुछ इंपोर्ट करेंगे तो इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ेगी, भले ही आपकी इनकम हो ना हो, जितनी इंपोर्ट कर रहे हैं जिस चीज को उसकी वैल्यू के हिसाब से इंपोर्ट ड्यूटी देनी होती है, जो हम लोग लेटर ऑन कस्टम में सीखेंगे।
टैक्स और ड्यूटी में एक चीज जो कॉमन थी कि गवर्नमेंट फ्री है अपने हिसाब से पैसा यूज करने के लिए, लेकिन सेस में आपने पढ़ा जिस चीज के लिए लेंगे उसी के लिए यूज करना पड़ेगा। यहां तक बात समझ में आ गई? पक्का? चलें आगे, कोई डाउट नहीं? अब बेटा क्या आता है, अब हम लोग आ जाते हैं, हो सकता है ये आपने कभी छोटे में सुन भी रखा हो, कितनी तरीके के टैक्सेस होते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्स या kinds of tax, direct tax and indirect tax. पहले सुना हुआ है ये कि अभी आज ही सुना है डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स सुना हुआ है? और मैंने आज की क्लास में आपसे पूछा कि आप लोग टैक्स देते हैं कि नहीं, तो हम लोग किस मुद्दे पे किस कंक्लूजन पे पहुंचे थे, कौन सा देते हैं आप लोग? इनडायरेक्ट टैक्स आप लोग देते हैं। अच्छा, जो आप लोग इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं, जैसे कोई गुड्स खरीदे आपने, मान लीजिए आपने पार्ले जी खरीदा, बिस्किट खरीदा आपने फाइव रुपीज का पार्ले जी, उसमें टैक्स जुड़ा है, जाहिर सी बात है एक रुपए का, तो वो टैक्स आप किसको देने जाते हैं? गवर्नमेंट को दे के आते हैं? नहीं, किसको देते हैं? शॉपकीपर को आप दे देते हैं। आप तो उसको पूरा पांच दे देते हैं, फिर आप मजे से बिस्किट को चाय में डिबो के खाते रहते हैं। आप थोड़ी ना गवर्नमेंट के पास जमा कराने जाते हैं। वो जमा कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? उस रिटेलर की, उस होलसेलर की, उस डिस्ट्रीब्यूटर की, उस मैन्युफैक्चरर की। आपकी सिरदर्दी नहीं है साहब। डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स है। जमा कराने की जिम्मेदारी उसकी। कल को मान लो टैक्स जमा नहीं हुआ तो गवर्नमेंट किसको पकड़ेगी, आपको कि उसको? उसको पकड़ेगी, आपको नहीं पकड़ेगी। कैसे खा लिए बिस्किट, पेट खोलो बिस्किट निकालो, आपको नहीं पकड़ने वाली, उसको पकड़ने वाली है। This is indirect tax. That means इसका बर्डन किसकी जेब में पड़ रहा है? शॉपकीपर की जेब में। बर्डन, बर्डन मतलब अल्टीमेटली बर्डन का मतलब खर्चा किसकी जेब पे आया, जमा कौन करा रहा है ये बर्डन नहीं होता। बर्डन किसने दिया टैक्स, जमा, जमा कौन करा रहा है ये नहीं, बर्डन, बर्डन, बर्डन आपकी जेब में है, आपसे टैक्स लिया जा रहा है। This is called indirect. Indirect इसलिए बोलते हैं कि जमा कराने वाला व्यक्ति कोई और है, लेकिन बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर की जेब में पड़ने वाला है साहब। वो तो आपसे ले रहा है ना, आपसे उसने अगर पांच रुपए लिए एंड उसमें एक रुपए टैक्स के नाम का इंक्लूडेड है, तो आप दे रहे हो ना उसको एक रुपए, फिर वो एक रुपए जमा करा रहे हो, वो अपनी जेब से नहीं जमा करा रहे हो, आपसे लेके जमा करा रहे। अल्टीमेट बर्डन आप झेल रहे हैं। हाँ, जमा वो करा रहे, इनडायरेक्ट टैक्स है। लेकिन डायरेक्ट टैक्स में इंपैक्ट भी और इंसिडेंस भी, बर्डन भी और जमा कराने वाला व्यक्ति भी, दोनों सेम होते। फॉर एग्जाम्पल आपने जॉब करी, बड़े होके बढ़िया आपकी जॉब लग गई, एक करोड़ का पैकेज लग गया। हाँ तो बोल दिया करो, चौबीस घंटे में एक बार सरस्वती माता बैठती हैं जवान पे, अच्छा अच्छा बोलो दुनिया में, ठीक है। एक करोड़ की जॉब लग गई, टैक्स बना उस पे, कौन जमा कराएगा?
आप जमा कराएंगे, जाहिर सी बात है। इनकम किसकी? आपकी। टैक्स कौन देगा? इनकम टैक्स आप देंगे, पड़ोसी थोड़ी ना देगा। This is direct tax. पढ़ के देखते हैं। There are two types of taxes, direct taxes, indirect taxes. Direct taxes sir कौन से होते हैं? Whose impact and incidence falls on the same person. Sir ये इंपैक्ट क्या है, ये इंसिडेंस क्या है, पढ़ के देखो, लिखा है, अपने आप पढ़ो, देखो क्या लिखा है। इंसिडेंस का मतलब होता है the person who pays the tax, जो गवर्नमेंट के पास जमा करा रहा है वो है इंसिडेंस। इंपैक्ट का क्या मतलब है? जिसके ऊपर बर्डन पड़ा, जो उसके बोझ के तले दबा चला जा रहा है। जरा बताना, इनडायरेक्ट टैक्स में जो मैंने पार्ले जी वाला एग्जाम्पल लिया, एक है शॉपकीपर और एक है आप जो उसको खाने वाले हैं बिस्किट को। इंसिडेंस किसके ऊपर पड़ा? किसके ऊपर? शॉपकीपर के ऊपर। इंपैक्ट लेकिन किसके ऊपर पड़ रहा है? आपके ऊपर, कंज्यूमर के ऊपर। इंपैक्ट यानी जो बर्डन झेल रहा है, इंसिडेंस यानी जो जमा कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी है। लेकिन जब हम इनकम टैक्स की बात करते हैं, डायरेक्ट टैक्स की बात करते हैं, तो डायरेक्ट टैक्स में इंसिडेंस किसका? जिसने इनकम कमाई। इंपैक्ट किसका? जिसने इनकम कमाई। बर्डन भी उसी का, जमा कराने की जिम्मेदारी भी उसी की। बात समझ में आ गई पक्का? देयरफॉर मैं कह सकता हूं direct taxes are levied and paid on income of a person and its burden can not be shifted. Direct taxes किस पे लगते हैं? इनकम पे, और उसका बर्डन आप किसी और के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते। क्या ऐसा कर सकते हैं कि हमने पैसा कमाया, हमारे ऊपर इनकम टैक्स लगा और फिर हमने क्या किया, अपने पड़ोसी से कहा कि हमें पांच लाख का इनकम टैक्स जमा करना पड़ा था, लो पांच लाख निकाल। नहीं ले सकते ना, कैसे लोगे? Example income tax, corporation tax. Corporation tax वही जो कंपनी के ऊपर इनकम टैक्स लगता है, ऐसे इनडायरेक्ट टैक्स क्या है? Indirect taxes are those taxes whose impact and incidence fall on different person. Impact किसी और के ऊपर, इंसिडेंस किसी और के ऊपर। These are the taxes जो किस पे लगते हैं? गुड्स पे भी लगते हैं और सर्विसेज पे भी लगते हैं। अच्छा, जिसे जीएसटी है, जीएसटी किस पे लगता होगा, गुड्स पे कि सर्विसेज पे? नाम पे ही है कि दोनों पे लगता है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। They are paid by the retailer वगैरह, इनको पे करते हैं, बट अल्टीमेटली किससे रिकवर करते हैं रिटेलर? कंज्यूमर से। सब कुछ आप ही से लेके जमा करेंगे indirect tax. So incidence of tax retailer पे है, जबकि इंपैक्ट जो बर्डन है, जो मरा जा रहा है इंसान, वो कौन है? अल्टीमेट कंज्यूमर है। Example GST, custom duty etcetera. Tabular form में भी मैंने डिफरेंस लिख रखा है डायरेक्ट टैक्स का, इनडायरेक्ट टैक्स का। डायरेक्ट टैक्स में इंसिडेंस इंपैक्ट सेम पर्सन पे होता है, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स में इंसिडेंस और इंपैक्ट डिफरेंट पर्सन पे होता है। डायरेक्ट टैक्स का बर्डन आप शिफ्ट नहीं कर सकते, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स में शॉपकीपर बोल लीजिए, रिटेलर बोल लीजिए, वो आगे अपना बर्डन शिफ्ट कर देता है कंज्यूमर के ऊपर।
एक बात बताओ, जैसे मैंने पार्ले जी का एग्जाम्पल लिया, पांच रुपए का मान लीजिए पार्ले जी है, अगर आप खरीदने जाएंगे पार्ले जी, एक पार्ले जी आपको खरीदना है तो आपको कितने का मिलेगा? अगर पांच का है पांच का मिलेगा। मैं खरीदने जाऊंगा पांच का, मुकेश अंबानी खरीदने जाएंगे पांच का, रिक्शे वाला खरीदने जाएगा पांच का। और उसमें अगर एक रुपए का टैक्स जुड़ा है, इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी मान लीजिए, तो जो भी पार्ले जी खरीद रहा है, चाहे वो मुकेश अंबानी हो, चाहे वो रिक्शे वाला हो, चाहे वो आप हो या कोई और हो, दे रहा है टैक्स कि नहीं दे रहा है? दे रहा है। यानी इनडायरेक्ट टैक्स जनरली मैं ये कह सकता हूं एबिलिटी टू पे नहीं देखता। अगर आपको वो कमोडिटी चाहिए, वो पर्टिकुलर थिंग चाहिए, तो उस पर जो टैक्स लगता है वो आपको देना पड़ेगा, भले आप अमीर हो या गरीब हो। वो बात अलग है कि गवर्नमेंट क्या करती है, जब जीएसटी लगाती है तो जो डे टू डे नेसेसरी चीजें हैं, नेसेसिटीज की चीजें हैं, उन पे नहीं लगाती, एग्जेम्प्ट कर देती है, उन पे नहीं लगाती जो जर, जरूरत की चीजें हैं, या उन पे लगाती है तो कम लगाती। लेकिन जितना लग रहा है, अगर नहीं लग रहा है तो किसी को भी नहीं देना, फिर आपको भी नहीं देना, मेरे को भी नहीं देना, मुकेश अंबानी को भी नहीं देना, रिक्शे वाले को भी नहीं देना, नहीं लग रहा है सभी के लिए। लेकिन अगर लग रहा है किसी पे तो जितना लग रहा है वो सभी को देना। वहीं पे इनकम टैक्स की बात करते हैं, direct tax. Direct tax ability to pay देखता है या नो? आप अगर इनकम कमाएंगे तो टैक्स देना है, नहीं कमाएंगे नहीं देना, ज्यादा कमाओगे ज्यादा देना है। अच्छा, आपका क्या सपना होगा बड़े होने के बाद, क्या चाहोगे, टैक्स देना पड़े कि ना देना पड़े? हैं, इतना पढ़ाई कर रहे हो, इतना समझ रहे हो, उसके बाद भी अगर देना पड़ा तो क्या फायदा ना, देना पड़े कि ना देना पड़े? क्या मनाओगे भगवान से? देखो भगवान बच्चों की जल्दी सुनता है, क्या मनाओगे? कई बार हम लोग ना प्रेयर ही गलत कर रहे होते हैं, गलती मना रहे होते हैं बचपन से। क्या करेंगे, देना पड़े कि ना देना पड़े? देना पड़े, करोड़ों लाखों करोड़ों टैक्स देना पड़े। क्यों? क्योंकि जब लाखों करोड़ों टैक्स देना पड़ेगा तो अरबों खरबों कमाओगे। और वही यही मना के बैठे भगवान से, भगवान कभी हमको इनकम टैक्स ना देना पड़े जीवन में। भगवान के, अगर भगवान ने सुन ली, भगवान ने कहा तथास्तु, है ना, तो गई गई भैंस पानी में, नहीं कमाई हो रही, नहीं टैक्स बन रहा, भगवान ने कहा यही तो माना था तुमने, चलो ठीक है जी। Ability to pay, ability to pay is considered as it is based on income. Normally ability to pay यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स में कंसीडर नहीं होती। टैक्स इवेजन, इवेजन मैंने अभी समझाया था आपको, मतलब क्या होता है इवेजन का? टैक्स चोरी। देखिए देखिए जरा समझिएगा, अपने जो टैक्स के लॉज बने हैं आज की तारीख में अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ने बहुत हद तक कोशिश करी है कि जहां पे टैक्स की, तो लॉज ऐसे हैं कि जहां पे टैक्स की चोरी ना हो पाए, लेकिन तब भी चोरी करने वाले चोरी कर ले जाते हैं। अच्छा, आपको क्या लगता है डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स में, दोनों में ज्यादा चोरी करने की संभावना कहां है?
डायरेक्ट टैक्स में कि इनडायरेक्ट टैक्स में? डायरेक्ट टैक्स में। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट टैक्स में केवल एक ही बंदा इन्वॉल्व है, जिसने कमाया वो ही टैक्स दे रहा है, हो सकता है वो छुपा ले जाए जो आपको मैंने कहा था। इनडायरेक्ट टैक्स में जल्दी इवेजन नहीं होता, ऐसा नहीं कि हो नहीं सकता, ऐसा नहीं कि लोग करते नहीं है, लोग करते हैं, लेकिन जल्दी इवेजन, आमतौर पे इवेजन नहीं हो सकता, ये एक डिफरेंस है। तो डायरेक्ट टैक्स में टैक्स इवेजन पॉसिबल है, इनडायरेक्ट टैक्स में नॉर्मली नॉट पॉसिबल है। लेकिन आप क्या पढ़ के रहे हैं, आप क्या सीख रहे हैं टैक्स पढ़ते समय, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट, आपके दिमाग में क्या है? क्या बात है, सभी लोग ईमानदार है, ठीक है। तो डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स हो, सभी लोग ईमानदार है। बात समझ में आ गई? क्लियर? आज की क्लास क्लियर है, समझ में आ गई? होमवर्क क्या रहेगा आपका ये भी सुन लीजिए। जितना आज आपने पढ़ा है बस उसको घर जाकर के आधा घंटा बुक बुक भी बंद कर दीजिएगा, सब कुछ बंद कर दीजिएगा, अकेले में बैठ के सिर्फ सोचिएगा आज की क्लास को। आधा घंटा पहले सोचिएगा जो जो मैंने बोला, सिर्फ सोचिएगा जितना याद है, उसके बाद आधा घंटा बैठ के पढ़ लीजिएगा। इतना काम आपको टैक्स में करना आज के लिए, ठीक है। जैसे जैसे टैक्स बढ़ेगा तो बर्डन बढ़ाऊंगा, ऐसा नहीं आधा घंटे से ही काम चल जाएगा। चलिए थैंक यू। किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना? है क्या? नहीं? Okay, bye bye.